ज्योग्राफी का chapter two globe latitudes and longitude. जैसा कि हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था कि जो हमारी अर्थ की शेप होती है वो जियोइड होती है, मतलब जो हमारी अर्थ है वो पोल्स से फ्लैटेंड होती है। और अब अभी इस चैप्टर में हमें ये बताया गया है कि जो पोल से तो वो होती है फ्लैटन, नॉर्थ पोल और साउथ पोल से वो दबी हुई सी होती है, और जो सेंटर से होता है वो बाहर की तरफ उभरी हुई होती है, मतलब बल्ज शेप की होती है। देखिए जैसे कि यहाँ पे हमें इस ग्लोब में दिख रहा है ऊपर की तरफ तो जैसे दबी हुई होगी, और यहाँ से जो बीच में अगर हम सेंटर में से लाइन खींचे तो वो हमें काफ़ी ज़्यादा चौड़ी चौड़ी सी बल्ज दिखेगी। तो जो एक ग्लोब होता है ना, वो ग्लोब हमें अर्थ की एक तरह से ट्रू पिक्चर दिखाता है। उसमें हम लोग सारी चीज़ें देख सकते हैं कि कहाँ से वो बर्ज्ड है, कहाँ से उसके डिफरेंट लाइंस जो हम लोग बनाते हैं, जैसे कि लैटिट्यूड, Longitude. लैटिट्यूड और Longitude अर्थ पे बने हुए नहीं हैं, वो ह्यूमन ने अपनी कन्वीनियंस के लिए बनाए हैं ताकि हम ईजिली टाइम, डेट, ये सब चीज़ें और वेरियस लोकेशंस का हम पता कर सकें। तो इसलिए ह्यूमन ने ग्लोब बनाया और ग्लोब पे वेरियस लाइंस बनाई, जिनके बारे में इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे। तो इस चैप्टर में बताया जाता है it is difficult to describe the location of a point on a sphere like the earth. तो फिर मतलब बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था एक पोजीशन बताना, जैसे कि स्फीयर जैसी शेप है अर्थ की इस पर। तो हमने क्या किया, हमने एक्सेसेस ड्रॉ कर दी। The needle is fix through the globe in a tilted manner which is called the axis. मतलब ये जो जैसे है, देखिए ये सीधा नहीं रखा हुआ, ये हल्का सा टेढ़ा रखा हुआ है। टेढ़ा है क्योंकि अर्थ जो है टिल्टेड होती है अपनी एक्सिस पर 66 एंड हाफ डिग्री पे, तो इसलिए इसको ग्लोब को थोड़ा सा टिल्टेड हम लोग बनाते हैं। और two points of the globe through which the needle pass, मतलब जो ग्लोब हम लोग बनाते हैं इसकी नीडल पास होती है टू पॉइंट से, जिसको हम बोलते हैं नॉर्थ पोल और south pole. Globe can be moved around the needle from west to east, और हम लोग जो ग्लोब को वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन में घुमाते हैं, जो कि हमारी डायरेक्शन है अर्थ के घूमने की। तो अर्थ किस डायरेक्शन में मूव करती है? Earth moves from west to east. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये अच्छा खासा क्वेश्चन बन के आ सकता है एग्जाम में कि डायरेक्शन ऑफ अर्थ क्या है, अर्थ की मूवमेंट की डायरेक्शन क्या है। तो अर्थ की मूवमेंट की डायरेक्शन है वेस्ट टू ईस्ट। तो हम हमने क्या किया, कुछ इमेजिनरी लाइंस ड्रॉ कर दी अर्थ पे, ताकि हम easily various location, time, date वगैरह ये सब चीज़ें पता कर सकें। तो अर्थ के बीचों बीच हमने अर्थ को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। तो जो बिल्कुल बीचों बीच से लाइन गुजारी हमने, उसको हमने नाम दे दिया इक्वेटर।
और फिर इक्वेटर के बनने से एक नॉर्थ वाला हो गया जो ऊपर की तरफ था और एक साउथ पार्ट बन गया जो नीचे की तरफ था। तो ऊपर वाले पार्ट को हम बोलने लगे नदर्न हेमिस्फीयर और नीचे वाले पार्ट को हम बोलने लगे सदर्न हेमिस्फीयर। नदर्न क्योंकि वो नॉर्थ डायरेक्शन में है और हेमिस्फीयर क्यों? क्योंकि एक स्फेयर होता है एक गोला, हेमिस्फीयर का मतलब होता है आधा गोला। तो हमने इक्वेटर बना दिया, अर्थ को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, तो अब दो अर्थ दो दो हेमिस्फेयर्स में डिवाइड हो गया, इसलिए हम ऊपर वाले पार्ट को बोलते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और नीचे वाले पार्ट को बोलते हैं southern hemisphere. They are both equal halves और वो बिल्कुल इक्वल पार्ट्स में डिवाइडेड हैं। Therefore the equator is an imaginary circular line and which is very important reference point to locate places on the earth. तो हमारी जो इक्वेटर है वो सर्कल है एक, क्योंकि अर्थ तो गोल है तो अर्थ के बीच में से किसी गोल सर्कल के हम बीचों बीच से कोई लाइन खींचेंगे तो वो उसको पूरे को कवर करेगी एक सर्कल की फॉर्म में। All parallel circles from the equator up to the poles are called parallels of latitude. और जैसे कि इस वाली फिगर में हम देख सकते हैं, ये जो बिल्कुल dot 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 करके जो लाइन बनाई हुई है ये इक्वेटर है, और इससे ऊपर ये वन टू थ्री फोर ये जो चार लाइंस इसके ऊपर बनाई हुई हैं जिस पे twenty degree north, forty degree north, sixty, eighty ये लिखा हुआ है, इनको हम बोलते हैं पैरेलल ऑफ लैटिट्यूड। अब देखिए ये चीज़ें बड़ी कंफ्यूजिंग होती है और कई बार हम याद नहीं रख पाते हैं, तो आप यहाँ पे ही अच्छे से समझ लीजिए कि जो इक्वेटर से ऊपर की तरफ हम जाते जाते हैं, जो सर्कल्स ड्रॉ करते हैं वो आपस में पैरेलल होते हैं, मतलब उनका जो आपस का एक दूसरे के बीच का डिस्टेंस होता है वो इक्वल होता है और वो सर्कल्स बनाते हैं, इसलिए हम उनको बोलते हैं पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड। और जो लैटिट्यूड्स हैं वो हम मेजर करते हैं डिग्रीज में। तो देखिए लिखा हुआ है ना, इक्वेटर होता है ज़ीरो डिग्री, फिर इससे ऊपर ये वाली लाइन बनी हुई है twenty degree north, forty degree north, sixty degree और एट्टी डिग्री। और जब हम इक्वेटर से नीचे की तरफ जाते हैं तो फिर सिमिलर लाइंस ड्रॉ करते हैं, जैसे कि twenty degree south, forty degree south, इस टाइप से। तो जैसे हम इसमें आगे बताया हुआ है कि equator represent the zero degree latitude since the, since the distance from the equator to the either of the poles is one fourth of the circle round the earth. क्योंकि हम लोग इक्वेटर जो होता है वो ज़ीरो डिग्री डिनोट करता है और वो इक्वल हाफ्स में डिवाइड करता है, तो पोल से इक्वेटर तक का जो डिस्टेंस होता है वो होता है one fourth circle round the earth. तो मतलब इसमें हमें क्या लिखा हुआ है, the distance from the equator to the poles to the either of the poles is one fourth of the circle of the earth. जो पूरा सर्कल होता है ना, इक्वेटर से लेकर के किसी भी एक पोल का जो डिस्टेंस होता है वो होता है one fourth of a circle, circle का एक चौथाई भाग होता है वो। और ये जो पूरा सर्कल जो मेजर होता है वो होता है 360 डिग्री में, क्योंकि सर्कल का जो पूरा मेजरमेंट होता है वो तो 360 डिग्री होता है।
और 360 डिग्री को हम फोर से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? 90 आएगा। इसलिए जो पोल की जो डिग्री होती है वो होती है 90 डिग्री। अगर आपको थोड़ा समझ नहीं आ रहा है तो वीडियो को बैक करके आप देखिएगा, दो तीन बार देखेंगे तो समझ आ जाएगा। थोड़ा डिफ़िकल्ट कॉन्सेप्ट तो ये है। तो हम लोग पूरा जो सर्किल होता है वो 360 डिग्री होता है। इक्वेटर से लेके पोल तक का जो डिस्टेंस होता है वो वन फोर्थ होता है सर्कल का, इसलिए 360 degree divided by four equal to 90। Thus 90 degree north latitude marks the north pole और 90 डिग्री साउथ लैटिट्यूड जो है वो मार्क करता है साउथ पोल को। और all all parallels north of equator are called north latitudes. जैसे कि हमने बताया जो इक्वेटर से ऊपर की तरफ है वो होते हैं नॉर्थ नॉर्थ नॉर्दर्न पार्ट होता है वो, तो उसको नॉर्दर्न लैटिट्यूड बोलते हैं, और नीचे की तरफ वाले लैटिट्यूड्स जो होते हैं उनको बोलते हैं southern latitude. The value of each latitude is therefore followed by either the word north और साउथ। नॉर्थ और साउथ अगर नहीं बताएंगे तो हमें पता नहीं लगेगा ना कि ऊपर साइड वाला इक्वेटर से ऊपर है कि इक्वेटर से नीचे है, इसलिए हम उनको नॉर्थ और साउथ बोलते हैं। अब हम लोग एग्जाम्पल इसमें दे रहे हैं कि चंद्रपुर महाराष्ट्र में और बेलो, चंद्रपुर महाराष्ट्र में और बेलो जो ब्राज़ील में है वो बिल्कुल एक ही लैटिट्यूड पे है, जो कि है ट्वेंटी डिग्री लैटिट्यूड। कैसे? क्योंकि हमने पूरी अर्थ को लिया हुआ है, ब्राज़ील और जो इंडिया है वो इसी डायरेक्शन में इस तरीके से पोजीशन उनकी बनी हुई है कि जो महाराष्ट्र में जो ये जगह है बेलो और ब्राज़ील में कोई जगह है उसका जो लैटिट्यूड है वो बिल्कुल सेम ड्रॉ होता है, सेम पड़ता है। But the former is twenty degree north of the equator and the latter is twenty degree south. Brazil जो है वो सदर्न हेमिस्फेयर में आता है, इक्वेटर के नीचे आता है। तो ब्राज़ील की जो जगह है वो ट्वेंटी डिग्री साउथ पे है और मुंबई की जो जगह है वो है ट्वेंटी डिग्री नॉर्थ पर। अब हम लोग पढ़ते हैं इंपॉर्टेंट पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड। हमने लैटिट्यूड्स के बारे में पढ़ा, इक्वेटर, इक्वेटर से ऊपर जो parallels of circle, circle draw करते हैं जो आपस में पैरेलल होते हैं उनको हम लैटिट्यूड बोलते हैं। अब कुछ इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड हैं जिनका नाम है Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, Arctic Circle और एंटार्क्टिक सर्किल। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो होता है twenty degree and half north, India के ऑलमोस्ट बीचों बीच में से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होता है। तो इंडिया कौन से हेमिस्फेयर में है? इंडिया नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में लाई करता है। और देखिए इक्वेटर के नीचे से जाता है Tropic of Capricorn, Arctic Circle क्योंकि नीचे है आर्कटिक है, नीचे जो हमारा कॉन्टिनेंट है आर्कटिक, और ऊपर क्या है हमारा आर्कटिक ओशन है ना, तो उसी के नाम पे आर्कटिक सर्कल बनाया हुआ है। तो इसमें हमें यही बताया गया है कि Tropic of Cancer twenty three and half degree north पर है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन जो है twenty three and half degree south पर है, और ये Arctic Circle sixty six and half degree south, और ये Arctic circle sorry Antarctic circle 66 half degree south और आर्कटिक सर्कल 66 डिग्री नॉर्थ पे है एंड हाफ़ नॉर्थ पे। अब आगे हमें हीट जोन्स के बारे में बताया गया है, जैसे कि हम इसमें देख सकते हैं इस फिगर में इक्वेटर के पास क्या होता है, अर्थ की सीधी रेस पड़ती हैं, सीधी रेस पड़ती हैं तो ज़्यादा गर्मी होती है, ज़्यादा गर्मी होती है इसलिए जो इक्वेटर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये जो बीच वाला जो ग्रीन कलर का जोन है, इस जोन को हम बोलते हैं टॉरिड जोन, क्योंकि यहाँ पे सन की सीधी रेस पड़ती हैं। इसके आगे हम जब जाते हैं तो हमारा टेम्परेट जोन आ जाता है, मतलब जो गर्मी है वो कम हो जाती है और थोड़ा ठंडा मौसम रहने लगता है। 23 degree half south, 20 degree, 23 degree half north के ऊपर वाला जो एरिया होता है उसमें गर्मी कम हो जाती है, थोड़ा ठंडा मौसम रहता है। तो इन वाले एरिया को हम कहते हैं टेम्परेट जोन। जो ये थोड़ा ऑरेंज सा, ऑरेंज तो नहीं है ये येलोइश ऑरेंज, जो भी पीच कलर है ये, ये वाला जो एरिया है ये है हमारा टेम्परेट जोन। ये जो ग्रीन ग्रीन सा एरिया है ये होता है हमारा टॉरिड जोन। और हम 66 degree both north and south से जब हम आगे जाते हैं तो बहुत ज़्यादा मौसम ठंडा होने लगता है, तो उसको हम बोलते हैं फ्रिजिड जोन। तो आगे हमें इसी को ही बताया गया है, हीट जोन्स के बारे में हमें बताया हुआ है। Mid day sun is exactly overhead at least once a year on all the latitudes in between Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. मतलब क्या है कि जो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है और ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है, हमें इस फिगर में दिख रहा है, इन दोनों के बीच में सन हमेशा ओवरहेड मतलब बिल्कुल हमारे सर के ऊपर दोपहर में हमेशा एक ना एक बार साल में ज़रूर होगा, और इसके पार जब हम जाएंगे तो ऐसा कभी भी नहीं होगा। तो ये जोन जो होता है इसमें सबसे ज़्यादा हीट होती है और इसलिए हम इसे बोलते हैं top torrid zone. The area therefore receives the maximum heat and is called torrid zone. Midday sun never shines overhead on any latitude beyond the Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. Tropic of Cancer और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन से जब आगे हम लोग जाते हैं तो सन कभी भी ओवरहेड नहीं होता है, तो जो हमारा हीट होती है ना उन वाले एरियाज़ में कम होती है। जो सन का एंगल है वो कम होता जाता है। सन की रेस का एंगल सबसे ज़्यादा इक्वेटर पे होता है। इक्वेटर से जैसे हम आगे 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 बढ़ते जाते हैं तो उसका एंगल जो है वो कम होता जाता है और उसकी जो हीट है वो भी कम हो जाए होती जाती है। तो आर्कटिक सर्कल और एंटार्क्टिक सर्कल पे तो बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है, इसलिए वहाँ बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है। तो हमारा टेम्परेट जोन कौन सा हुआ? टेम्परेट जोन हमारा ये वाला हुआ, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन से जब एंगल बढ़ता जाता है 23 degree half south, 23 degree half north से आगे वाला जो एरिया होता है उसको हम बोलते हैं टेम्परेट जोन। और 66 डिग्री हाफ नॉर्थ और साउथ से आगे वाला जो होता है 90 तक का, उसको हम बोलते हैं फ्रिजिड जोन।
अब हम आगे देखते हैं, अब हम पढ़ते हैं लॉन्गिट्यूड्स हमारे कंप्लीट हो गए। लॉन्गिट्यूड्स क्या होते हैं? पैरेलल्स होते हैं, सर्किल जो पैरेलल होते हैं आपस में। और लॉन्गिट्यूड क्या होते हैं? अब जब हम लॉन्गिट्यूड हम बना रहे थे तो हमें थोड़ी सी दिक्कत हुई। लैटिट्यूड बनाने में तो हमें कोई दिक्कत नहीं हुई क्योंकि हमने अर्थ को आराम से हाफ बांट दिया, क्योंकि अर्थ स्फेयर थी तो हमने बीच का उसका डायमीटर लिया और हाफ हाफ उसको डिवाइड कर दिया। अब जब हमें लॉन्गिट्यूड बनाना था, लॉन्गिट्यूड होती है लाइंस जो लंबी लंबी होती हैं, तो अब क्या हुआ, अर्थ फ्लैट तो है नहीं, अर्थ तो स्फेयर है, तो इस टाइम पे उसका सेंटर ढूंढ पाना बड़ा मुश्किल था। तो फिर क्या हुआ, सबने उस टाइम पे क्या था कि जो यूके था वो पूरे वर्ल्ड का लीडर था, तो उन्होंने डिसाइड किया एक ग्रीनविच मरीडियन होगी जो ग्रीनविच एक शहर है यूनाइटेड किंगडम का, वहाँ से पास करेगी और उसको हम ज़ीरो डिग्री लैटिट्यूड मानेंगे। तो अब इसमें हम लोग को आगे, हाँ, और ये जो मरीडियंस हैं हम लोग इनको बोलते हैं, जो ये लाइंस हैं इनको हम बोलते हैं मरीडियंस ऑफ लॉन्गिट्यूड। अब इसमें आगे बताया गया है each degree is further divided into minutes. तो इसमें भी जैसे उसमें हमारे लैटिट्यूड्स में डिग्री होती थी, इसमें भी डिग्री होती है। यहाँ पे देखिए नॉर्थ पोल में 180, फिर उसके बाद ऐसे ऐसे करके घटती जाती है, घटती जाती है, घटती जाती है। और ज़ीरो डिग्री मैंने आपको बताया ग्रीनविच मरीडियन जो है, जो ग्रीनविच एरिया है वहाँ से पास होती है, उसको हम कहते हैं ग्रीनविच मरीडियन, और उसको हम लोगों ने ज़ीरो डिग्री माना हुआ है। और उससे जब हम लोग ईस्ट की साइड आगे बढ़ते जाते हैं तो हमारी डिग्री बढ़ती जाती है, वेस्ट की साइड बढ़ते हैं तो वेस्ट की साइड डिग्री बढ़ती जाती है। और हमने जो डिग्रीज़ हैं उनको फिर फर्दर आगे भी डिवाइड कर दिया है मिनट्स में, मिनट्स को सेकेंड में। फिर आगे हम बताते हैं कि ये जो हमारे लॉन्गिट्यूड्स होते हैं ये हमारे सेमी सर्कल होते हैं, they are semi circles and the distance between them decreases steadily polewards until it become zero at the poles where all the meridians meet. तो ये क्या होती है, हमारी जो लॉन्गिट्यूड्स होते हैं इनका जो डिस्टेंस होता है वो पोल्स पे जाके कम होता जाता है, पोल्स तक पहुंचते पहुंचते, और सारी की सारी पोल पर जाके मिल जाती हैं। देखिए इस फिगर में यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सारी की सारी जो मरीडियंस हैं ये पोल पे आके मिल गई हैं। तो लॉन्गिट्यूड्स जो होते हैं वो पोल पे जाके मिल जाते हैं, लैटिट्यूड्स कभी भी आपस में नहीं मिलते हैं, वो पैरेलल होते हैं। अब इसमें ये देखिए आगे हमें यहाँ बताया हुआ है, unlike parallel of latitudes all meridians are equal in length. Latitudes जो होते हैं उनकी लेंथ कम हो जाती है पोल की तरफ जाते हुए, मगर जो ये मरीडियंस ऑफ लॉन्गिट्यूड हैं इनकी जो लेंथ होती है ये बिल्कुल इक्वल होती है। तो हम लोगों को बड़ा मुश्किल था इनको नंबर कर पाना। Hence, all countries decided that the count should begin from the meridian which passed through the Greenwich, where the British Royal Observatory is located. This meridian is called the prime meridian. तो हमने जो ब्रिटिश रॉयल ऑब्जर्वेटरी थी जिसका नाम था ग्रीनविच, तो उससे हमने कहा कि हम लोग मरीडियन को पास करेंगे, ज़ीरो डिग्री मरीडियन जिसको हम बोलते हैं प्राइम मरीडियन। और ज़ीरो डिग्री मरीडियन से ईस्ट और वेस्ट साइड में हम लोग जाते हैं तो 180 डिग्री ईस्ट में और 180 डिग्री वेस्ट में होता है। तो ये जो मरीडियंस हैं ये अर्थ को डिवाइड करती हैं ईस्टर्न और वेस्टर्न हेमिस्फेयर में। तो अब बताइए इंडिया कौन से हेमिस्फेयर में आएगा? इंडिया आता है ईस्टर्न हेमिस्फेयर में, और ये जो यूएसए, कनाडा, ये सब आते हैं वेस्टर्न हेमिस्फेयर में। तो जैसे कि हम लोग लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड दोनों के दोनों जब हम अपनी ग्लोब पर ड्रॉ करते हैं तो एक ये ग्रिड पैटर्न बनता है, मतलब देखिए एक दूसरे को काट रहे हैं। जब एक पॉइंट हम लोग देखना चाहें ना, हम ऐसा मान लीजिए जैसे कि एक दूसरे को काट रहे हैं, काटते हैं तो एक पॉइंट बनता है, उस पॉइंट का लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड अगर हम किसी को बता दें तो उस प्लेस के बारे में बहुत ही आसानी से जाना जाना जा सकता है कि वो प्लेस कहाँ पर होता है। देखिए अब इसमें लिखा हुआ है, now look at the grid of the parallels of latitudes and meridian of longitude on the globe. You can locate any point on the globe very easily if you know its latitude and longitude. फिर एग्जाम्पल दिया गया हुआ है, Dhubri in Assam is situated at 26 degree north latitude. Dhubri जो है वो 26 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड और 90 डिग्री ईस्ट लॉन्गिट्यूड पे है। तो हम इजीली जब ड्रॉ करेंगे तो उसकी पोजीशन आसानी से बता सकते हैं। To understand this clearly draw equidistance vertical and horizontal line on a paper. हाँ देखिए, जैसे कि आप अगर पेपर पे सीधी और नीचे एक बिल्कुल स्ट्रेट लाइंस जो ऊपर की तरफ हो और एक जो लेटी हुई लाइंस उनको ड्रॉ करेंगे तो उन पे बीच में पॉइंट्स जो आएँगे उसमें हम उनको लैटिट्यूड एक और दूसरे को लॉन्गिट्यूड मान के हम उसका पोजीशन आराम से पता कर सकते हैं। अब आगे हमें इसमें है हमारे टाइम जोन्स। टाइम जोन्स को हम कैसे पता करेंगे? टाइम जोन्स के लिए लॉन्गिट्यूड की हम लोग हेल्प लेते हैं, longitude and time. The best means of measuring time is by movement of the earth, moon and the planet. सबसे ज़्यादा अच्छा वे होता है टाइम को पता करने के लिए कि हम मेजर कर लें अर्थ, मून और प्लैनेट्स की मूवमेंट को। सन रेगुलरली राइज होता है और रेगुलरली उगता है और रेगुलरली छुपता है, और जो ये होता है ये बेस्ट टाइम बताने वाली चीज़ होती है वर्ल्ड में। Local time can be reckoned by the shadows cast by the sun. हम लोकल टाइम बता सकते हैं, जैसे पुराने ज़माने में होता था जो हमारी परछाई पड़ती थी उसके हिसाब से हम लोग बता पाते थे कि टाइम क्या चल रहा है। जो शेडो होती है वो सबसे छोटी होती है दोपहर के टाइम और सबसे लंबी होती है जब सूरज उगता है, सनराइज़ और सनसेट के टाइम वो सबसे लंबी होती है। When the prime meridian of Greenwich has the sun at the highest point in the sky, all the places along this meridian will have mid day और नून। जब प्राइम मेरिडियन पे, जो प्राइम मेरिडियन है ग्रीनविच में जो यूके में, उसमें जब सबसे ऊपर स्काई होगा ना, हाईएस्ट पॉइंट पे, तो उसको हम मानेंगे कि दोपहर हो गई है, दोपहर के बारह बज गए हैं। As the earth rotates from west to east, earth जो रोटेट करती है, घूमती है, वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन में मूव करती है, तो जो ईस्ट डायरेक्शन में है ग्रीनविच से, वो उससे आगे होता है टाइम। मतलब अगर ग्रीनविच पे मान लो बारह बज रहे हैं, तो अगर उससे जो ईस्टर्न साइड में है तो इंडिया में बारह से ज़्यादा बज रहे होंगे, और वो उसके हम लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड के बेसिस पे हम लोग निकाल सकते हैं। हमें लॉन्गिट्यूड की ज़रूरत होती है टाइम निकालने के लिए, लॉन्गिट्यूड और टाइम का रिलेशन होता है। तो हमें इसमें बताया गया है कि हम कैसे निकाल सकते हैं। The rate of difference can be calculated as the earth rotates 360 degree हमने पढ़ा था, 24 घंटे में अर्थ 360 डिग्री रोटेट कर जाती है, which means 50 degree and hour. एक तो हम लोग क्या डिवाइड करेंगे, 360 को हम 24 से डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 15, 15 डिग्री एन आवर और 1 डिग्री इन 4 मिनट्स। और हम लोग सिक्सटी बाई फिफ्टीन करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 4, तो यानी कि एक डिग्री चार मिनट में। सिंपल सी मैथ्स की कैलकुलेशन है, हम इजीली कर सकते हैं। Thus when it is 12 noon at Greenwich, the time at 15 degree east of Greenwich will be 15 4 equal to sixteen minute. 15 degree का मतलब होता है एक घंटा, तो 15 डिग्री जो ग्रीनविच से आगे होगा, ग्रीनविच को तो हम नून मानते हैं, 12 नून, जब ग्रीनविच पे सबसे ऊपर सन होगा तो हम उसको मानेंगे कि वहाँ पे 12 बज गए हैं। उससे 15 डिग्री आगे जो भी टाइम होगा उसमें एक बज जाएगा, क्योंकि 15 डिग्री का मतलब होता है एक घंटा। तो ऐसे ही हम किसी भी, जिसका भी हमें लॉन्गिट्यूड पता होगा कि कौन सी जगह कौन से लॉन्गिट्यूड पे है, तो हम उसका टाइम निकाल सकते हैं ग्रीनविच के रेस्पेक्ट में। तो अब हमारा जो स्टैंडर्ड टाइम है वो क्या होता है, इंडिया का स्टैंडर्ड टाइम है, हम लोगों ने लिया हुआ है 82 and half degree east. India जो है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में लाई करता है और ईस्टर्न साइड में है इंडिया, तो हम लोगों ने 82 एंड हाफ डिग्री ईस्ट है। 82 एंड हाफ डिग्री ईस्ट का क्या मतलब है, ये हमारा स्टैंडर्ड टाइम है, हमने इसको अपना स्टैंडर्ड टाइम लिया हुआ है। 82 एंड हाफ डिग्री ईस्ट का मतलब है कि ये ग्रीनविच मरीडियन जो है, प्राइम मरीडियन जो 0 डिग्री है, उससे 82 and half degree east direction में है। तो अब आप बताइएगा कि वो हमारा ग्रीनविच मरीडियन से, प्राइम मरीडियन से कितना दूर है और कितने घंटे का डिस्टेंस है। 15 डिग्री का मतलब होता है एक घंटा, तो 15 सिक्स जा कितना होता है, आप इस तरह से कैलकुलेट, फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव, फिफ्टीन सिक्स जा कितना होता है, फिफ्टीन सिक्स जा होता है नाइन्टी, तो नाइन्टी से तो कम होगा, तो 82 है, तो हमारा कुछ लगभग साढ़े पाँच घंटे का अंतर आता है। मतलब हम प्राइम मरीडियन से हमारे इंडिया का जो टाइम है वो लगभग साढ़े पाँच घंटे आगे है। अब हमें एग्जाम्पल दिया हुआ है, local time of place which are on different meridians are bound to differ. मतलब जो अलग अलग मरीडियन पे होते हैं उनका टाइम अलग अलग होता है। एग्जाम्पल के लिए it will be difficult to prepare a time table for trains which cross several latitude, क्योंकि अलग अलग लैटिट्यूड पे जैसे हम जाते जाते हैं हमारा टाइम चेंज होता जाता है। जो हमारा द्वारका है गुजरात में और डिब्रूगढ़ है, उसमें टाइम का जो डिफरेंस है वो है one hour forty five minutes का।
इन सारी चीज़ों को हम लोगों ने अवॉइड करने के लिए कि दिक्कत ना हो एक एक पार्ट से दूसरे पार्ट में जाने के लिए देश के, हम लोगों ने स्टैंडर्ड मरीडियन बनाई है। तो हम इसको 82 and half degree east वाले जो मरीडियन बनाई है इसके बेसिस पे हमने अपना टाइम फिक्स किया हुआ है और पूरे के पूरे देश में हम लोग इसी को फॉलो करते हैं और इसको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड मरीडियन। अब इसमें ये है कि जो Kabir lives in a small town near Bhopal. He tells his friend Alok that he will not be able to sleep tonight a day and इसमें हमें मैच के बारे में बताया हुआ है कि मतलब टाइम लंदन में क्या हो रहा है, लंदन में दो बज रहे हैं तो हमारे इंडिया में कितने बजेंगे, वो हम लोग लॉन्गिट्यूड्स की हेल्प से निकाल सकते हैं। India located east of Greenwich 82 and 30 degrees is 5 hours 30 minute ahead of GMT. GMT का मतलब है ग्रीनविच टाइम, ग्रीन मरीडियन जो टाइम है वो वाला है। फिर अगर वहाँ पे बारह बज रहे हैं, अगर जो प्राइम मरीडियन है वहाँ पे बारह बज रहे हैं तो इंडिया में क्या बज रहे होंगे, साढ़े पाँच बज रहे होंगे। तो इसी टाइप से हम लोग निकाल सकते हैं। पंद्रह डिग्री लॉन्गिट्यूड जो होता है उसका एक घंटा होता है, तो जितने ज़्यादा ज़्यादा हमारे डिग्री बढ़ते जाएंगे उसके अकॉर्डिंग हम लोग अपना टाइम निकाल सकते हैं। सो।